नमस्कार, सुवागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिनल प्लेटफॉर्म इंडिया न्यूज नेशनल पर और आपके साथ मैं हूँ गौराथ सबसे पहले मैं आपको एक तस्वीरे दिखाना चाहता हूँ ये तस्वीरे टीवी स्क्रीन पर जो आप चल रही है वो आप देखिए ये काफिला है ये अंतिम सफर है जनरल बिपिन रावत का तस्वीरों में आप देखिए आर्मी का जो ट्रक होता है उसे फूलों से सजाया गया है पीछे लोग तिरंगा लेकर दोड़ रहे हैं किसी के हाथ में बैनर है तो किसी के हाथ में बड़े बड़े पोस्ट है जिसमें लिखा गया है जनरल बिपिन रावत अमर रहें अमर रहें वाकई ये तस्वीरे जो हैं बहुत गमगीन तस्वीरे हैं ये तस्वीरे वो तस्वीरे हैं जिन पर आज सेना को गर्व है हर मिशाल पेश कर गया कि किस तरीके से सेना की रगों में आज भी वो खुन दोड़ता है कि जो देश की सेवा में ही काम आता है जाबास कैसे फॉलादी इरादे लेकर पैदा होते हैं और उन्हीं फॉलादी इरादों के साथ वो हमेशा हमेशा के लिए गुम हो जाते हैं दुनि देश के काम आए और इस नौकरी के बाद उन्हें सीडियस में के तौर पर चुना गया देश के पहले सीडियस बने यानि चीफ आफ डिफेंस सर्वेसे स्टाफ तो उसमें क्या होता है कि यह जो पहरी बार उनके लिए पद निकाला गया था वो पद ही कुछ इस तरीकी का कि तीनों सेनाओं में समन्वय बना रहे जल सेना थल सेना वायू सेना तीनों के जो वरिष अधिकारी है जो परमुग है तीनों सेनाओं के वो उनमें आपस में समन्वय बना रहे उनके उपर एक सीडियस रहे जो बड़े फैसले ले सके और इसमें कहने में कोई दोराई नह चुना गया था उसके बाद से लगातार हमारी आर्मी मजबूत हो रही थी हमारा देश मजबूत हो रहा था चैए वो चाइना हो चैए वो पाकिस्तान हो हर कोई हमसे डरने लगा था धरने लगा था ये रुत्बा था जनरल विपन रावत का हाला कि अब खबरे ये भी आ रही कितना जरूरी है देश की आन वान और स्चान के लिए तो ये हलकी रिक्वार्मेंट जो हुई थी सेडियस पद की वो हो चुकी थी कारगिल गौर के बाद ही हलकी से अमली जमा पहनाया गया मोधी सरकार में और मोधी सरकार के बाद ये जो किसने सोचा नहीं था आज वो हुआ है यानि जनरल वीपिन रावत एक बड़े और वरिष्ट पद पर रहकर आज वो वीरगती को प्राप्त हुए हैं इनके साथ ही जो बाकी बारा जमान हैं बारा अफसर है आर्मी के वो सब भी वीरगती को प्राप्त हुए और साथ में मधुली का रावत जो की धर्म पत्नी ही वो भी जनरल वीपिन रावत साथ और कह सकते हैं कि कि साथ फेरे से साथ जोड़िया ऐसी जोड़िया बनती हैं जो साथ जन्मों तक साथ रहती हैं यानि जब तक जिन्दे रहे तब तक साथ रहे और मरते बक्त आखरी पलों में भी दोनों साथ रहे आज जनरल वीपिन कर देने वाई तस्वीरे हैं कि एक वीर सपूत की भारत मां के एक वीर सपूत की यातरा निकल रही है यह आप देखिए पब्लिक में जोश घंटो किलोमेटर वो ट्रक के पीछे पीछे दोड़ रहे हैं आप देखे किस तरीके से कितना बड़ा काफिला है लोग किस तरह जु ज़ाने में सद्यों गुजर जाएंगी और उसके बाद भी इन्हें भुरा पाना मुम्किन नहीं हो पाएगा तो जनरल विपिन रावत का आखरी सफर है आज पांच बजे ने पंच तत्व में विलीन कर दिया जाएगा इन्हें इनकी धर्मपद्नी के साथ तयारियां अल्मोस पूरी हो चुकी है फिलहाल ये जो काफिला है उनके घर से निकल चुका है अंतिम जातरा चल रही है तो हम इंडिया न्यूस की पूरी टीम की तरफ से हाथ जोड़कर जनरल विपिन रावत को शर्दाजी लिए अपरित करते हैं कि वो अमर रहें और हमेशा वो देश के लिए और देश की आने वाली पीडियों के लिए एक मिसाल के बावर पर याद किये जाएं नमस्कार